हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवानी आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपने ही चैनल Saral Studypoint पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Ratio Proportion अनुपात समानुपात के क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। पहला प्रश्न है एक अनुपात चार, पाँच अनुपात दो, सात अनुपात इक्कीस, आठ अनुपात बत्तीस में से सबसे बड़ा अनुपात है। फ्रेंड्स, ये जो अनुपात दे रखा है, सबसे पहले आप इन अनुपात को छोटा कर लीजिए। देखिए यहाँ पर सात अनुपात इक्कीस दे रखा है, इसको एक अनुपात तीन लिख सकते हैं क्योंकि सात तिया इक्कीस। आठ अनुपात बत्तीस को एक अनुपात चार लिख सकते हैं क्योंकि आठ चौक बत्तीस। ठीक है, तो ये अनुपात अब इस तरह से आ गया है। अनुपात का मतलब होता है बटे की फॉर्म में, यानी कि एक बटे चार, पाँच बटे दो, एक बटे तीन, आठ अनुपात बत्तीस, एक बटे चार। तो आपको इन चार अनुपात में से सबसे बड़ा अनुपात निकालना है। इसके लिए आप इस तरह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि दो को एक से गुणा करेंगे और चार को पाँच से गुणा करेंगे। दो को एक से गुणा किया दो आ गया, चार को पाँच से गुणा किया बीस आ गया। अब यहाँ देखिए इनमें से बड़ा कौन है, इसमें से बड़ा बीस है, इसलिए एक बटे चार को आप छोड़ दीजिए। पाँच बटे दो और एक बटे तीन को अब इस प्रकार से मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर के साथ मल्टीप्लाई करना है, यानी कि पाँच तिया पंद्रह, दो एकम दो, पंद्रह बड़ा है दो से, इसलिए एक बटे तीन को छोड़ दीजिएगा। अब आपके पास में दो अनुपात बचे हैं, पाँच बटे दो और एक बटे चार। हम इनको यहाँ पर लिख लेते हैं अच्छे से समझने के लिए। पाँच और चार को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे पहले कर रहे थे वैसे ही करेंगे। दो को एक से मल्टीप्लाई कर लेंगे, पाँच चौको बीस हो गया, दो एकम दो, यानी कि बीस बड़ा है दो से, इसलिए पाँच बटे दो सबसे लार्जेस्ट अनुपात है, सबसे बड़ा अनुपात है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये प्रश्न अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं भी आया है तो चलिए सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। तीन अनुपात पाँच, पाँच अनुपात छः, दो अनुपात तीन, चार अनुपात पाँच में से सबसे छोटा अनुपात है। अब हमें सबसे छोटा अनुपात निकालना है। तीन बटे पाँच लिख लेंगे, पाँच बटे छः लिख लेंगे, दो बटे तीन लिख लीजिए और चार बटे पाँच। अब इसके बाद मल्टीप्लाई करना स्टार्ट कर लीजिए। छः बारह छः तिया अट्ठारह, पाँच पंजे पच्चीस, क्योंकि हमें छोटा अनुपात निकालना है इसलिए पच्चीस बड़ा है अट्ठारह से, इसलिए इस वाले अनुपात को छोड़ दीजिए। अब तीन बटे पाँच और दो बटे तीन को ले लेंगे। तीन तिया नौ, पाँच दूनी दस, दस बड़ा है नौ से, इसलिए इस वाले अनुपात को छोड़ देंगे। अब ये वाला अनुपात और ये वाला अनुपात रख लीजिए, तीन बटे पाँच, चार बटे पाँच, मल्टीप्लाई कर लेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौको बीस, बीस बड़ा है पंद्रह से, इसलिए तीन बटे पाँच स्मॉलेस्ट अनुपात हो गया है। Hopefully guys you understand all the question very well. Let's move on the next question. Next question है, यदि a is equal to तीन अनुपात पाँच, b is equal to सात अनुपात नौ, c is equal to पाँच अनुपात नौ, तो आपको इनमें से सही ऑप्शन चूज करना है। A दे रखा है तीन बटे पाँच, b सेवन बाई नाइन और c फाइव बाई नाइन। सबसे पहले ए और बी के बीच में रिलेशनशिप देख लीजिए, वो ही गुणा करेंगे, सात को गुणा करेंगे पाँच से और नौ को गुणा करेंगे तीन से, नौ तिया सत्ताईस, पाँच सत्ते पैंतीस, क्योंकि पैंतीस बड़ा है सत्ताईस से, यानी कि सेवन बाय नाइन जो कि बी है और तीन बटे पाँच जो कि ए है, उन दोनों के बीच में रिलेशन क्या होगा, ए स्मॉलर देन बी। अब बी और सी के बीच में रिलेशन निकाल लीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, पाँच नम पैंतालीस, यानी कि बी ग्रेटर देन सी हो गया है। अब ए और सी के बीच में रिलेशन निकाल लीजिए, पाँच पंजे पच्चीस, नौ तिया सत्ताईस, पच्चीस और सत्ताईस, यानी कि ए स्मॉलर देन सी। जो साइन दे रखा है ग्रेटर का और ये जो साइन दे रखा है स्मॉलर का, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अगर कंफ्यूजन है तो देखिए यहाँ पर यदि मुंह खुला हुआ है यानी कि व्यक्ति हंस रहा है, और अगर हंस रहा है तो वो हमेशा बड़ा होगा, लार्ज होगा, और अगर व्यक्ति रो रहा है यानी कि उसका मुंह बंद होगा। ये देखिए यहाँ पे ये मुंह बंद है और यहाँ पे ये मुंह खुला है। अगर उदास है तो वो छोटा होगा और अगर वह खुश है तो बड़ा होगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको छोटा और बड़ा याद करना बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा, दोनों के बीच में अच्छे से डिफरेंस समझ में आया होगा। अगर मुंह खुला हुआ है तो बड़ा होगा और अगर मुंह बंद है तो वह छोटा होगा। तो अब देखिए यहाँ पे रिलेशन है A smaller than B, B greater than C और ए स्मॉलर देन सी। अब यहाँ पे रिलेशन बना लीजिए, ए स्मॉलर देन सी है और सी स्मॉलर देन बी हो गया है, तो कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल सही है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर इस प्रश्न में कोई दिक्कत है तो प्लीज़ वीडियो को स्टॉप करें और दोबारा से इस प्रश्न को देखिए, बहुत ही आसान है, आपको होपफुली समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। सबसे छोटी और सबसे बड़ी भिन्न के बीच अंतर ज्ञात कीजिए।
नौ तिया सत्ताईस, पाँच पंजे पच्चीस। पच्चीस को छोड़ देंगे क्योंकि पच्चीस छोटा है, उससे पहले बड़ी वाली भिन्न निकाल लेते हैं। अब तीन बटे पाँच और सात बटे नौ के बीच में देखिए, नौ तिया सत्ताईस, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि सात बटे नौ बड़ा है तीन बटे पाँच से, इसलिए तीन बटे पाँच को छोड़ दीजिए। अब इन दोनों के बीच में रिलेशन निकाल लेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, नौ दूनी अट्ठारह। ठीक है फ्रेंड्स, तो यानी कि 35 लार्जेस्ट हो गई है और स्मॉलेस्ट कौन सी हुई, चारों में देख लीजिए स्मॉलेस्ट हो गई है दो बटे पाँच। इन दोनों के बीच का डिफरेंस पूछा है, इसलिए सात बटे नौ माइनस दो बटे पाँच कर देंगे। पाँच सत्ते पैंतीस माइनस अट्ठारह बटे पैंतालीस। होपफुली आपको एलसीएम निकालना आता होगा। पैंतीस में से अट्ठारह चले गए हैं, सत्रह बटे पैंतालीस, यही इसका आंसर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार सोलह का मध्यानुपाती क्या है। फ्रेंड्स यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं वो सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो मध्यानुपाती निकालने के लिए आप इसमें ट्रिक लगा दीजिए, under the root A B, A यहाँ पर चार है और बी सोलह है, यानी कि चार गुणा सोलह चौसठ हो गया। अंडर द रूट में सॉल्व करेंगे तो आठ आएगा, यही इसका मध्यानुपाती हो गया। मध्यानुपाती का मतलब होता है मीन Ratio. मीन Ratio का मतलब है कि चार और आठ का जो अनुपात होगा वही आठ और सोलह का अनुपात है। तो आप चेक कर लीजिए, चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी कि एक अनुपात दो का अनुपात है। आठ दूनी सोलह यानी कि एक अनुपात दो, तो आठ चार और सोलह का मध्यानुपाती हो गया। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको बात समझ आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1.21 तथा 0.09 का मध्यानुपाती है। ट्रिक लगा दीजिए, A into B under the root में 1.21 इंटू 0.09। आप चाहे तो इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए, चाहे तो डायरेक्ट सॉल्व कर लीजिए। 1.21 का स्क्वायर रूट होता है 1.1, 0.09 का 0.3 हो गया है, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, ग्यारह तिया तैंतीस,
पॉइंट थ्री थ्री आंसर हो गया। तो मध्यानुपाती वह संख्या है जो कि इन दोनों के बीच में लाई कर रही है और उस संख्या का पहली वाली संख्या के साथ वही अनुपात है जो दूसरी वाली संख्या के साथ है, यानी कि 1.21 डिवाइडेड बाय 0.33। सॉल्व कर लेंगे इसको, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैतीस, यानी कि ग्यारह अनुपात तीन का अनुपात है 1.21 और 0.33 के बीच में। इसी प्रकार से 0.33 और 0.09 के बीच में भी 11 और 3 का अनुपात ही होगा, तभी वह मध्यानुपाती कहलाएगी यह संख्या। तो तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चार दस का तृतीयानुपाती है। तृतीयानुपाती का मतलब थर्ड Ratio निकालना है, तो तीन संख्या यहाँ पर होनी चाहिए क्योंकि तृतीयानुपाती निकालना है। तो मान लीजिए तीसरी संख्या है x। हम इसको बेसिक मेथड से भी निकाल सकते हैं पर उसमें टाइम ज्यादा लगेगा। इसको हम ट्रिक से निकालते हैं। तो ट्रिक से निकालने के लिए आप बी स्क्वायर अपॉन ए कर दीजिए। बी मतलब दस और ए मतलब चार, यानी कि दस का स्क्वायर डिवाइडेड बाय फोर, सौ बटे चार, पच्चीस आ गया है। चार और दस के बीच में वही अनुपात है जो कि दस और पच्चीस के बीच में है। चेक करके देख लीजिए, चार बटे दस और दस बटे पच्चीस, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पांच दूनी दस, पांच पंजे पच्चीस, दो बटे पांच का ही अनुपात हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है x upon y plus y upon x और under the root x square plus y square का तीसरा अनुपातिक क्या है? बताइए फ्रेंड्स कैसे निकालेंगे इसको। बी स्क्वायर अपॉन ए से, बी यहाँ पर है ये और ए यहाँ पर है ये, तो बी का स्क्वायर करेंगे, वर्गमूल हट जाएगा, यानी कि x square plus y square हो गया। ए के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, x square plus y square divided by y x, यानी कि x square plus y square divided by x y. X y ऊपर चला जाएगा और x square plus y square से x square y square cancel out हो जाएगा, तो आंसर आ गया है एक्स वाई। तो एक्स वाई का x upon y plus y upon x से वही अनुपात है जो कि x square plus y square का एक्स वाई से है। आप चेक करके मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर ही बताइएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह अठारह बीस का चतुर्थानुपात क्या है। चतुर्थानुपात means fourth ratio. Fourth ratio निकालने के लिए हमारे पास चौथी संख्या भी होनी चाहिए। मान लीजिए चौथी संख्या है x, यानी कि बारह बीस और x। चतुर्थानुपात निकालने के लिए बारह अठारह के बीच में जो Ratio होगा वही बीस और x के बीच में Ratio होगा। इसके लिए आप बाहर बाहर वालों की गुणा कर दीजिए और अंदर अंदर वालों की गुणा कर लेंगे, यानी कि बारह एक्स इज इक्वल टू अट्ठारह गुणा बीस। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए अट्ठारह गुणा बीस बटे बारह कर लेंगे। चार तिया बारह, चार पंजे बीस, तीन छंग अट्ठारह, छह पंजे तीस। तो x की वैल्यू निकल गई है तीस, जो कि चतुर्थानुपात है। आप चेक करके देख लीजिएगा क्या बारह अठारह के बीच में जो Ratio है वही बीस और तीस के बीच में Ratio है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार पद समानुपात में है, पहला दूसरा चौथा पद क्रमशः चार बाईस तैतीस है। तीसरा पद ज्ञात कीजिए।
पहला, दूसरा, तीसरा मान लीजिए x है और चौथा दे रखा है तैतीस। बाहर बाहर वालों की गुणा कर लेंगे, अंदर अंदर वालों की गुणा कर लीजिए। तो बाईस एक्स इज इक्वल टू चार गुणा तैतीस, x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए चार गुणा तैतीस बटे बाईस कर लेंगे। ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तीन तैतीस, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, इसका आंसर हो गया है। तो फटाफट सारे ही क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि हमें कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आठ बीस का तृतीयानुपात चार अनुपात नौ के मध्य अनुपात का अनुपात ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले आपको थर्ड Ratio निकालना है, फिर मीन Ratio निकालना है और फिर इन दोनों का Ratio निकालना है। आठ और बीस का तृतीयानुपात कैसे निकलेंगे? बी स्क्वायर अपॉन ए से निकालेंगे, जबकि मध्यानुपात अंडर द रूट ए बी से निकाल लेंगे। तो बी क्या है यहाँ पर? बीस हो गया है, बीस गुणा बीस और ए हुआ है आठ। नेक्स्ट वाले में ए है चार और बी है नौ, दोनों को गुणा करके इसका वर्गमूल ले लेंगे। दो दूनी चार, चार सौ बटे आठ हो गया है और ये हो गया है चार नम छत्तीस अंडर द रूट में, जो कि छह हो जाएगा। अब इन दोनों के बीच में अनुपात निकाल लीजिए, चार सौ बटे आठ गुणा छह बटे एक, आठ पंजे चालीस, जीरो का जीरो हो गया, दो तिया छह, दो दूनी चार, दो पंजे दस, यानी कि पच्चीस बटे तीन अनुपात हो गया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको सारा ही वीडियो बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर ही कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल आपका ही है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर ही प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मैं शिवानी आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।